हेलो फ्रेंड्स, python लैंग्वेज सीखने की सीरीज में हम लोग mongodb का इंप्लीमेंट कर रहे हैं और आज हम लोग देखने वाले हैं कि python को mongodb से कैसे कनेक्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, एक मॉड्यूल को इंस्टॉल करना है, वो होगा हमारा pymongo मॉड्यूल। तो हम लोग क्या करेंगे, एनाकोंडा में भी रन करवाएंगे और पाइचार्म में भी रन करवाएंगे, मतलब दोनों के थ्रू हम लोग python को mongodb से कनेक्ट करेंगे। तो एनाकोंडा में pymongo को इंस्टॉल करने के लिए आपको जो कमांड रन करवाना है वो होगा आपका कोंडा इंस्टॉल pymongo, और जो पाइचार्म में रन होगा वो होगा आपका पिप इंस्टॉल pymongo, क्योंकि पाइचार्म में आप पिप के थ्रू इंस्टॉल करते हो और एनाकोंडा में आप कोंडा के थ्रू इंस्टॉल करते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं, एनाकोंडा नेविगेटर को लॉन्च करते हैं। मैंने आपको बताया है कि इसी में आपके सारे पैकेजेस होते हैं। तो यहाँ से हम लोग जुपिटर को भी लॉन्च करेंगे और पाइचार्म को भी लॉन्च करेंगे। और साथ ही में हम लोग क्या करते हैं, लास्ट वीडियो में जो हमने इंस्टॉल किया था mongodb को, तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि दो सॉफ्टवेयर को लॉन्च करना होता है, तो उसे भी लॉन्च कर लेते हैं। तो यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट एंटर, सबसे पहले यहाँ पे कर लेते हैं mongodb। मैंने आपको बताया था कि ये डेटाबेस सर्वर होता है, इसे आपको लॉन्च करना जरूरी होता है। तो इसलिए मैंने आपको ये भी बताया था कि सबसे पहले आपको क्या करना होता है, इन्वायरमेंट पाथ में जाके इसको सेट करना होता है। इसका एडवांटेज क्या होता है कि आप कमांड प्रॉम्प्ट में कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, नहीं तो आपको बिन फोल्डर में जाके लॉन्च करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लॉन्च हो गया है, ये पोर्ट नंबर बता रहा है 27017। फिर से कमांड प्रॉम्प्ट में जाते हैं, यहाँ पे हमें लॉन्च करना है मोंगो सॉफ्टवेयर, तो सिंपली यहाँ पे लिखना है mongo dot E X E enter. तो ये भी लॉन्च हो गया। अब हमें क्या करना, जो एनाकोंडा नेविगेटर है इसके थ्रू हमें पाइचार्म को लॉन्च करना है, तो इसे लॉन्च कर लेते हैं और साथ ही में हम लोग जुपिटर को भी लॉन्च कर लेते हैं। तो देख सकते हो पाइचार्म लॉन्च हो रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एनाकोंडा के थ्रू pymongo को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है एनाकोंडा प्रॉम्प्ट, क्योंकि एनाकोंडा प्रॉम्प्ट में ही आप कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो। तो यहाँ पे होगा हमारा कोंडा इंस्टॉल pymongo। ये जब आप करोगे तो ये आपको इंस्टॉल कर देगा। एंटर। पाइचार्म में भी ओपन कर लेते हैं, टर्मिनल पे जाते हैं, यहाँ पे आपको करना है पिप इंस्टॉल pymongo एंटर। तो देख सकते हो जब आप इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे आपको वो इंस्टॉल करके दे देगा।
सेम यहाँ पे देख सकते हो एनाकोंडा में इंस्टॉल हो रहा है। तो हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, जुपिटर में सबसे पहले कर रहे हैं। जुपिटर में आपको क्या करना है, कनेक्शन के लिए कुछ कोड लिखने हैं। तो यहाँ पे यदि याद हो तो हमने एक फोल्डर बनाया हुआ है python के नाम से, उसी में हम लोग अभी तक काम कर रहे थे। तो डेस्कटॉप में हमारा python है, तो इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं python थ्री। सेम हम लोग कर लेते हैं पाइचार्म में, यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे right click, new Python file, file name कर लेते हैं कनेक्शन डॉट पाई, एंटर। तो यहाँ पे क्रिएट हो गया है। जुपिटर में जाते हैं, यहाँ पे भी फाइल को रीनेम कर लेते हैं। ये होगा हमारा mongodb connection, एंटर। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, इंपोर्ट करना है आपको पाईमोंगो को। तो यहाँ पे पाईमोंगो को इंपोर्ट किया। ये तभी आपका चलेगा जब आपका ये कोंडा इंस्टॉल करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे बोल रहा है all requested package already installed, मतलब वो इंस्टॉल हो चुका है क्योंकि मैंने वो ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा था। तो जब यहाँ पे आप इंस्टॉल करोगे तो वो आपको इंस्टॉल करके दे देगा। तो यहाँ पे पाईमोंगो को इंपोर्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली लिखना है क्लाइंट, कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो, इक्वल्स टू यहाँ पे सिंपली आपको लिखना है पाईमोंगो डॉट, इसमें फंक्शन होता है मोंगो क्लाइंट, तो इससे भी आपको यहाँ पे लेना है Mongo client bracket single quote या डबल कोट। यहाँ पे आपको लिखना है MongoDB colon double slash local host colon, और यहाँ पे आपको पोर्ट नंबर मेंशन करने हैं। तो ये किस पोर्ट पे चल रहा है, टू सेवन जीरो वन सेवन। यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका mongodb होता है वो इसी पोर्ट पे चलता है। तो टू सेवन जीरो वन सेवन ये हो गया। यहाँ पे सिंपली आपको प्रिंट कर लेना है क्लाइंट को। तो यहीं पे हम लोग कर लेते हैं कंट्रोल एंटर। तो देख सकते हो ये रन हो गया है। जब यहाँ पे आपको दिखेगा कनेक्शन इक्वल्स टू ट्रू तो आप समझ जाइएगा कि ये कनेक्ट हो गया। तो ये था हमारा फिलहाल जुपिटर में। पाइचार्म में भी देख लेते हैं, इसमें कुछ नहीं करना, कंट्रोल भी कर लेते हैं उसी को जो भी हमने वहां पे कर रखा है, और इसको भी यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पे करते हैं रन कनेक्शन। तो देख सकते हो यहाँ पे भी आपका ये बोल रहा है Mongo client host local host, जो कि ये इस पोर्ट पे चल रहा है, और यहाँ पे आपको दिखेगा कनेक्ट इक्वल टू ट्रू, मतलब ये कनेक्ट हो गया है। तो इस तरह आप python को mongodb से कनेक्ट कर सकते हो। तो कनेक्शन के लिए आपको याद रखना है कि आपको ये पैकेज को इंस्टॉल करना है, तभी वो चलेगा।
एक चीज और देख लेते हैं, एक फंक्शन होता है लिस्ट डेटाबेस नेम्स। ये क्या करता है, जो भी आपका डेटाबेस होता है सिस्टम का वो सारा शो कर देता है। तो कुछ नहीं करते हैं, यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं, एक सेल क्रिएट कर लेते हैं, insert cell below, control V. यहाँ पे कुछ नहीं करते हैं, सिंपली लिखना है क्लाइंट डॉट और जो यहाँ पे है list underscore database underscore names. तो ये क्या करेगा, जो भी आपका डेटाबेस होगा वो सारा यहाँ पे डिस्प्ले करवा देगा। ये एक फंक्शन होता है, कंट्रोल एंटर। तो देख सकते हो ये हमारे डिफॉल्ट डेटाबेस थे, एडमिन, कॉन्फ़िग और लोकल। ये मैंने आपको बताया था। यदि आपको यहाँ पे शो करवाना है तो यहाँ पे आप लिख सकते हो शो डेटाबेसेस, तो यहाँ पे भी आपको जो डिफॉल्ट डेटाबेस है वो आपको शो कर देगा। तो ये था। यहाँ पे एक काम और कर सकते हो, ये आप मोंगो क्लाइंट लिख रहे हो, इसके जगह पे आप सिंपली यहाँ पे एक चीज और कर सकते थे, कंट्रोल we, यहाँ पे कुछ नहीं करना, सिंपली लिखना आपको from pymongo import mongo client, और यहाँ पे आप पाईमोंगो को हटा सकते हो। तो ये भी आप कर सकते थे। तो ये क्या करेगा, आपको सेम रिजल्ट देगा। तो ये था हमारा फिलहाल कि python को mongodb से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। आने वाले वीडियो में हम लोग इसमें डिटेल में सारी चीजें पढ़ेंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you, happy learning.